हेलो स्टुडेंट मैं आई सुनन्द आप सभी रस्वगत करता हूँ हमारे यूट्यूब चैनल सॉल्यूशन क्लास भाई आयूस में आज हम लोग मैठेस टेफ 4 का एक्सराइस 10 का सॉल्यूशन करेंगे तो बेना टाइम वेश्ट के चलते हैं क्वेशन नंबर वन पर और देख देखते सुन नंबर वन में KEYा है DRS.8460 ए अस मंत्री सैलरी फिर्म और फिर्म कोई प्राइबीट कमपणी यहांपर रिश्ट रेश्ट्रे श्ट्यूर हम कम करता है वहां से उसको 8,460 रुपिया मंत्री रुपिया मंत्री सैलरी मिलता है He works as a part-time assistance in a printing press printing press जहां पर प्रिपर चबता है या कुछ करता है वहां पर वो assistant के तोर पर काम करता था part-time job करता था वहां से his monthly income from the press is Rs. 1345 वहां से 1,345 महना उसको मिल जाता था his monthly expenditure is Rs. 5230 और उसका जो monthly खर्ज था वह 5,230 रुपिया था तो how much does he save every month तो वह कितना रुपिया हर एक मैना बचा लेता था तो देखते हैं इसके question में इसमें करना क्या है total salary उसका निकाल लेना है total salary कितना मिलता था उसको 8,460 मिलता था private firm से और फिर 1,345 मिलता था printing price से यह दोनों को add करके फिर जितना expenditure होगा तो उसको घटा देंगे तो निकल जागा हम लोका saving कितना है तो देखते है solution में क्या करते है इसका solution में क्या लिखते है solution में यहाँ पर solution में लिखेंगे रिशेस्टोरें मंथली इंकम तो मंथली इंकम कितना है उसका 8,460 प्लस 1,345 उसका यह दोनों को add करेंगे तो कितना है गा 9,805 इस मंथली expenditure उसका total मंथली मेंना का खर्च कितना है 5,230 तो 9,805 में 5,230 मैनस कर देंगे तो मैनस करेंगे तो कितना आएगा 4,575 यह उसका बचता है तो यहाँ तक होगे question number 1 complete जलते है next question पर और देखते question number 2 में क्या है question number 2 में करता है Mr.Raisby bought a house for Rs.425,000 Mr.Raisby जो था वो एक घड खरीता है उसका कीमत होता है 4,25,000 रुपिया he spent Rs.80,580 on painting and decorating the house उसी घर को सजाने में मतला पैंट करने में और उसको सजाने में वो 80,580 रुपिया खर्च कर देता है he sold the house for Rs.7,50,000 और फिर उस घर को 7,50,000 में बेज देता है how much more money did he get than what he had spent उसको फिर कितना जादा रुपिया मिला जितना वो खर्च किया था उसे कितना जादा रुपिया उसको मिला ये पूछ रहा है तो देखतें इसके solution में क्या लिखेंगे solution में क्या लिखेंगे solution में लिखेंगे Mr. Rizvi spent to buy the house उस घर को खरीदने में मिस्टर रिजवी को कितना खर्च लगा 4,25,000 एमाउंट ही एस पेंटिंग एंड डेकोरेटिंग उसका पेंटिंग और डेकोरेटिंग का खर्चा 80,580 टोटेल एमाउंट ही एस पेंट ऑन हाउस इस दोनों को जोड देंगे तो पता चले जाएगा कितना खर्च हुआ पुरे घर में तो 4,25,000 उसका दाम और फिर 80,580 जो उसका पेंटिंग और सजाने का दाम लगा था इस दोनों को एड करेंगे कितना एगा 5,5,580 एमाउंट ही सेल दा हाउस पोर जो हाउस के लिए जितना दाम में वो बेचा कितना दाम में बेचा 7,50,000 में अब जितना वो खर्च किया था उसके उसको कितना ज़्यादा मिला तो 7,50,000 में माइनस कर देंगे 5,5,580 तो निकल देगा 2,44,420 एक घर को बेचा तो उसको 2,44,420 रुपय का इंकम हुआ सोचो कितना फाइदा हुआ अचलो यह कोईशन नमर्टू भी कम्लेट हो गया चलते है नेक्स कोईशन पे और देखे कोईशन नमर्ट्री में क्या है कोईशन नमर्ट्री में कहता है सौफ A has 1,200 packets of T एक दुकान है सौफ A उसमें 12,000 चाय पत्ती का पकेट है फिर सौब B has 180 packets less than सौफ A मतलब सौफ A में 1200 है तो शौब B में 180 कम है यह सौफ C has 325 packets more than सौफ A सौफ C के पास सौफ A से 325 packets जादा है तो all together how many packets of T do this swap have तो total मिला के उस तीनों swap के पास कितना packet of T है यह निकालना है बस कुछ नहीं करना है तीनों का पहले swap A का निकालना है फिर swap B का निकालना है फिर swap C का निकालना है उसके बाद तीनों को add करके बता देगे कि तीनों swap में कितना है चलो देखते हैं, इसका solution में क्या लिखेंगे, solution में लिखेंगे, packets of T, swap A has, swap A के पास कितना है, 1200 packets, packets of T, swap B has, swap B के पास कितना है, 1200, less than 180 बोलता था, कितना बोलता था, less than 180, तो swap A में 12 हो था, उसमें से 180 मैनस कर दिए, तो कितना बचा, 1000, 20, packets of T, swap C has, swap C के पास कितना है, swap A से 325 ज्यादा है, मोडता, तो add कर दिए, आगया 15, sorry, 1525, अब तीनों swap का निकल गया, swap A में 1200 है, swap B में 1020 है, और swap C में 1525 है, तीनों को अगर add कर देंगे, तो निकल जाएगा, कुल मिलाकर, तीनों दुकान में कितना है, तो कितना आया, 3745, तो there are 3745 packets of T, all together, कुल मिलाकर, वहाँ पर 3745 चाय का packet है, तो लो, question number 3 के लिए, चलते हैं, नेक्स question पे, और देखते है, question number 4 में क्या है, question number 4 में कहता है, Mrs. Calls earns 34248 in a year, Mrs. Calls जो है, वो एक साल में 24248 रुपया कमाती है, Mr. Calls उनका हस्बेंड, earns 24526 more than Mrs. Calls in a year, Mr. Calls जो उनका हस्बेंड है, वो Mrs. Calls से 24526 रुपया ज्यादा कमाते हैं, their son Parveen earns 10,222 less than Mrs. Calls, उनका बेटा जो परवीन है, वो अपनी मम्मी से 10,222 रुपया कम कमाते हैं, how much do they earns all together in a year, तो कूल मिलाकत, वे लोग पूरे साल में कितना रुपया कमाते हैं, तो पहले के तरह है, इसमें भी more और less का खानी है, तो जहाँ पर more है, वहाँ पर add कर देंगे, जहाँ पर less है, वहाँ पर minus कर देंगे, चलो देखते हैं, solution में, solution में क्या लिखेंगे, solution में लिखेंगे, Mrs. Call earns, Mrs. Call जो थी, वो कितना कमाते थे, 34,248, Mr. Call earns, Mr. Call कितना कमाते थे, 34,248 से 24,526 ज्यादा, तो दोनों को add कर देंगे, तो निकल गए 58,874, their sir earns, उनका बेटा कमाता था, 34,248 से 10,222 कम, इसलिए यहाँ पर minus कर दिए, यहाँ पर less बता रहना देखो, यहाँ पर less, less than Mrs. Call, तो 24,026 रुपया आगिया, अब तीनों को add कर दिए, तीनों को add कर दिए, add कर के कितना है, 1,17,148, तो लिखेंगे, they earns 1,17,148 all together in a year, तो तीनों मिलके, एक साल में, 1,17,148 सुपया कमाते हैं, question number 4 भी complete हो गया, next question पर चलते, question number 5, और देखते, question number 5 में क्या है, question number 5 में कहता है, the greater between two number is 6480, दो number में से 6480 बढ़ा है, जैसे कि कोई दो number 7 और 8, इसमें से कोई एक number बढ़ा है, वो 8 है, तो उसी तरह कोई दो number है, जिसमें की, एक number बढ़ा है, 6480 है, the sum of the number is 10,580, उस दोनों को number को अगर जोडते हैं, तो हमको add कितना आता है, 10,050, find their difference, तो उसका उस दोनों को घटाएंगे, तो कितना मिलेगा, जैसे माल लो, कोई दो number का sum दिया हुआ है, 10, और फिर एक number दिया हुआ है, 6, तो 6 प्लस कितना करेंगे, तो 10 आएगा, तो 6 प्लस 10 कितना करेंगे, तो 10 आएगा, तो 10 में से 6 घटा देंगे, तो आज़ा कितना, 4, यहाँ पे 4, तो 6 प्लस 4, 10, तो 6 मैनस 4 कितना होगा, यह यहाँ पे पूछ रहा है, तो इसका solution में देखते हैं, solution में, solution में क्या लिखेंगे, देखते हैं, solution में, solution, solution में लिखेंगे, sum of two numbers, sum of two numbers, equal to कितना दिया हुआ था, 10,580 1st number उसमें से पहला number कितना है 6,480 2nd number निकाल ला है 10,580 में से मैनस करते हैं 6,480 2nd number हम लोगो निकल जाएगा 4,200 तब अब ये दोनों का number 1st number और 2nd number का difference पूछ रहा है 1st number में से 2nd number को घटा देंगे 2,380 2,380 Q5 भी complete हो गया चलते हैं next question, question number 6 6 में और देखते हैं question number 6 में क्या है question number 6 में कहता है by how much is the sum of 8,263 and 9,152 greater than their difference भूल रहा है इसमें की 8,263 का जो plus 9,152 9,152 करेंगे इसका जो sum निकलेगा वो इसके difference है फिर इसको जो मैनस करके जो difference निकलेगा उससे sum कितना ज़्यादा है इसमें sum कितना ज़्यादा है तो देखते solution में क्या लिखेंगे solution में लिखेंगे their sum ये दोनों का sum करेंगे sum करेंगे भी कितना आता है 8,263 plus 9,152 add करेंगे तो आएगा 17,415 फिर उसका difference करेंगे मतलब subtract करेंगे their difference equal to कितना आएगा 9,152 minus 8,263 उसका difference आता है 8,889 अब बोल रहा sum कितना ज़्यादा है difference से तो इस दोनों को minus कर देंगे तो पता चल लिएगा कितना ज़्यादा है मैनस कर देंगे तो कितना आया minus करते हैं तो 16,526 आया तो यहाँ पर लिखेंगे sum of 8,263 and 9,152 is greater than their difference by 16,528 बोलता है इस दोनों का sum से sorry इस दोनों का sum इस दोनों का sum इस दोनों के difference से 16,528 ज़्यादा है तो question नमर 6 भी complete हो गया चलते है next question पे question नमर 7 और देखते question नमर में क्या है question नमर में 7 में करता है what must be added to the difference of 19,250 and 11,905 to make it equal to their sum पोलता है इसके difference में इसके इस दोनों के number के difference में कितना add करेंगे तो इस दोनों के sum के बढ़ावर पहुँच जाएगा इस दोनों के sum के बढ़ावर पहुच जाएगा देखते solution में क्या लिखेंगे इसमें solution में लिखेंगे their sum equal to उदोनों का sum कितना है 19,250 plus 11,905 बढ़ावर कितना आता है 31,155 their difference equal to उदोनों का minus करेंगे तो कितना आता है तो 7,345 अब 7,345 में कितना add करेंगे तो 31,155 आ जाएगा तो the number must be added जो बहुत जरूरी है चोड़ने के लिए 31,155 में मैनस कर देंगे 7,345 तो निकल जाएगा वो number जितना हमको add करना है इतना add करेंगे 7,000 में तो इतना आ जाएगा question number 7 भी complete हो गया चलते है next question पर question number 8 पर लेकिन question number 8 में जाने से पहले प्लीज भाई लोग अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो like कर दे share कर दे और subscribe कर दे चलते question number 8 पर देखे question number 8 में क्या करता है question number 8 में कहता है what number must be subtracted from the sum of 61,235 and 18,790 to make it equal to their difference इसमें just उल्टा कर दिया है इसमें क्या बोल दा है इसके sum में से कितना minus कर दे साफ साफ कर दिया है इसमें इस दोनों के sum में से कितना minus कर देंगे तो इसके difference के बराबर आ जाएगा same question है देखे solution में क्या लिखेंगे solution में लिखेंगे their sum उसका सम बराबर कितना है उसका कितना आएगा उसका मैनस करेंगे तो इसके कितना आएगा तो अब 80,025 मतलब उसके सम में कितना मैनस करेंगे तो 42,445 के बरावर आ जाएगा तो 80,025 मैनस 42,445 तो निकला कितना 37,580 37,580 मैनस करेंगे उसके सम में तो उसका difference के बरावर आ जाएगा सब्सक्राइब कर देखें नेक्स कोशन नहीं है लास्ट कोशन कोशन नमर एट तक ही था अगर आप लोग को प्लीज वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दे शेयर कर दे और सब्सक्राइब कर दे